Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं हॉट Lemon Coriander Soup. इस सूप को आप अपने डाइट प्लान में ऐड ऑन कर सकते हो क्योंकि बहुत ही हेल्दी एंड Tasty सूप है। एंड जनरली आप ये सूप अपने विंटर सीजन में बना के इसे गर्मा गर्म एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ ले रहे हैं कोरिएंडर लीफ। कोरिएंडर लीफ को हम बाद में यूज़ करेंगे, जो इसकी स्टेम है इसे हम फाइनली चॉप कर देंगे। इससे भी हमारा जो सूप का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आने वाला है। इसे हमें एकदम फाइनली चॉप करना है। फिर एक पैन में हम लेंगे टू टेबल स्पून oil. Oil अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून onion और onion को हम अच्छे से रोस्ट कर देंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे हमारे कोरिएंडर लीफ की जो स्टेम हमने अभी कट किया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम onion के साथ में एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर देंगे ऑयल में ताकि अच्छे से कुक हो जाए। फिर हम इसमें ऐड करेंगे two tablespoon chopped carrot, two tablespoon chopped beans, half cup chopped cabbage, साथ ही में हम ऐड करेंगे हाफ कप sweetcorn और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी वेजिटेबल्स ऐड ऑन कर सकते हो, आपको जो वेजिटेबल्स पसंद हो आप इसमें ऐड ऑन कर दीजिए। और इन सारी वेजिटेबल्स को हमें दो से तीन मिनट के लिए कुक करना है। ये अच्छे से कुक हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे तीन कप पानी। तो यहाँ मैंने मेजरिंग कप के हेल्प से तीन कप पानी ऐड ऑन कर दिया है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे Salt अपने टेस्ट के according, one four teaspoon black pepper powder और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस सूप को और हेल्दी बनाने के लिए अगर आपके पास vegetable stock हो तो आप पानी के बदले vegetable stock भी ऐड ऑन कर सकते हो। अब इसे हमें एक बॉईल लाने तक कुक करना है और इसमें एक अच्छा सा बॉईल आ चुका है और हमारी सारी वेजिटेबल्स अच्छे से कुक हो चुकी है। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से बॉईल भी हो गया है। तो अब हम इस सूप को थोड़ा थिक बनाने के लिए एक बाउल में हम ऐड करेंगे one and half teaspoon cornflour. फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, टू टेबल स्पून जितना हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मेक श्योर इसमें कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। और फिर इसे हम ऐड कर देंगे हमारे सूप में और इसे हम अच्छे से स्टर कर देंगे क्योंकि हमने इसमें cornflour ऐड कर दिया है तो इसे हमें धीरे-धीरे लो फ्लेम पर स्टर करते हुए कुक करना है, वरना ये हमारे पैन में नीचे चिपक के जल सकता है। इसीलिए हम इसे इन बिटवीन स्टर करते हुए कुक करेंगे। तो अब हम इसे फाइव टू सिक्स मिनट्स के लिए कुक करेंगे और फाइव टू सिक्स मिनट्स के बाद हमारा ये सूप काफ़ी अच्छा थिक हो जाएगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे three to four drop soya sauce के और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। सोया सॉस ऐड करने की वजह से हमारे सूप में एक लाइट डार्क कलर आ जाएगा और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है सूप में। अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी ऐड ऑन कर सकते हो। फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून लेमन जूस और 1/4 cup coriander leaf. Lemon juice, coriander leaf और सोया सॉस, इन तीनों से हमारे सूप में एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। इसीलिए हमारा सूप 5 टू 6 मिनट्स के लिए अच्छे से कुक हो जाए तभी हम ये 3 इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे और हमारा ये lemoncoriandersoup बन के रेडी है। इसे हम सर्व करते हैं। इस सूप को आप गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। इसे आप विंटर सीजन में एंजॉय कर सकते हो और आप इस सूप को अपने डाइट प्लान में भी एंजॉय कर सकते हो क्योंकि ये सूप बहुत ही ज़्यादा हेल्दी सूप है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी एंड सेफ कुकिंग।